Hello friends, कैसे हैं आप लोग? आप सबका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज का जो हमारा प्लान है वो प्लान नंबर 17 है, जो कि Commercial Flats का प्लान है और जिसका साइज़ जो है वो एरिया जो है वो 3600 स्क्वायर फीट है। साथ ही साथ इसका जो प्लॉट साइज़ है वो 16 इंटू सिक्सटीन है, ठीक है दोस्तों। और जो कि इसमें 3 bhk और 2 bhk के दो flats निकाले गए, दो दो करके flats निकाले गए हैं, ठीक है दोस्तों। अगर आप लोग अपने प्लॉट का मैप बनवाना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, ये हमारा पोर्च है जो कि बारह बाई तेरह का है समथिंग, ठीक है दोस्तों। और ये यही यहीं से हमारी एंट्री है जो कि हमारे flats में एंट्री होती है, ठीक है। तो चल दोस्तों चलते हैं फिर। ये हमारी जो गैलरी है ये टोटल आठ फीट की है, ठीक है दोस्तों। ये आठ फीट वाइड है और सिक्सटी फीट लेंथ है। और गाइस इसके लास्ट में जो है वो स्टेयर्स दी हुई हैं और बैक साइड जाने के लिए भी स्टेयर्स के नीचे से ही एक रास्ता दिया गया हुआ है, ठीक है दोस्तों। अब हम चलते हैं फ्लैट में। फ्लैट नंबर एक में चलते हैं दोस्तों। तो ये इसका मेन डोर है और इसका जो ड्राइंग एरिया है, जैसे ही आप इंटर करोगे तो इस एरिया में ड्राइंग एरिया है जिसका साइज़ जो है eleven point eight into third ten point three है, ठीक है दोस्तों। अब ये जो एरिया है ये हमारा आंगन टाइप एक स्पेस अलग से छोड़ा गया है, ठीक है दोस्तों। और ये जो हमारा है ये हमारा किचन एरिया है, ठीक है। किचन जो है वो ओपन किचन है। किचन का साइज़ जो है seven point seven into ten point three है। और साथ ही साथ में दोस्तों ये जो यहाँ पे हम आप देख रहे हो ये डाइनिंग एरिया है हमारी, ठीक है दोस्तों, किचन के जस्ट बगल में। और ये जो ये है यहाँ पे बाहर की ओर विंडो लग जानी है, जिससे कि डाइनिंग एरिया और किचन के लिए प्रॉपर वेंटिलेशन के साथ वो बहुत अच्छा लुक आने वाला है, ठीक है दोस्तों। अब इससे ही यहाँ से कनेक्टेड एक बाथरूम है हमारा, ठीक है दोस्तों, जिसका साइज़ जो है फोर पॉइंट टू इंटू मतलब seven point two into four point two है, ठीक है दोस्तों। अब हम रूम नंबर एक की तरफ चलते हैं। रूम नंबर एक का जो साइज़ है ten point one into eleven point six है, ठीक है दोस्तों। ये सिक्सटी बाई सिक्सटी का प्लान है गाइस, ओके। तो अगर room bathroom bedroom number one में चलते हैं हम, तो इसका जो है इसका साइज़ भी सेम है। तो इसका साइज़ जो है ten point one into eleven point eight है समथिंग, ठीक है दोस्तों। और इसी से कंबाइंड हमारा टॉयलेट है, ठीक है दोस्तों। कंबाइंड टॉयलेट का जो साइज़ है वो seven seven point two into four point two है, ठीक है दोस्तों। अब हम वापस आके गैलरी से फ्लैट नंबर सेकंड में चलते हैं। आपका ये जो हमारा है यहाँ से हमारा इसका मेन डोर है, ठीक है दोस्तों। सेम साइज़ यानी कि फोर्टीन पॉइंट एट और into eleven point one का एक काफ़ी बड़ा ड्राइंग रूम है। ठीक है दोस्तों, ये जो प्लान है वो हमारा ये ये जो फ्लैट है, ये फ्लैट नंबर टू, ये हमारा थ्री बी एच के फ्लैट है। ठीक है दोस्तों, तो इसलिए काफ़ी स्पेस है और घर के आँगन में भी यानी कि डाइनिंग एरिया आप कह सकते हो, डाइनिंग एरिया जो है वो हमारे 11.3 point three into eight point six का है। ठीक है दोस्तों, और इसका जो किचन है वो है 9.7 point seven into six point two. ठीक है दोस्तों, अब अगर हम बात करते हैं रूम नंबर वन की, सॉरी यहाँ पे मिस्टेक हो गया है, यहाँ पे वन होना चाहिए। तो रूम नंबर वन की अगर बात करते हैं हम तो ये ten point one into thirteen point eight है। ठीक है दोस्तों, जिसका कोई कंबाइंड टॉयलेट नहीं है, बट इससे ये बालकनी के लिए एक रास्ता दिया गया है, जो कि बालकनी भी हमारे इसकी विंडो पे ना दे करके हमारे फर्स्ट फ्लोर पे ही है, फर्स्ट फ्लोर पे ग्राउंड फ्लोर पे रहेगा, जो कि थोड़ा सा गार्डनिंग एरिया टाइप रहेगा। ठीक है दोस्तों, अब हम हम वापस आते हैं बेडरूम नंबर टू की तरफ चलते हैं, जिसका साइज़ जो है है वो ten point one into thirteen point eight है। ठीक है दोस्तों, और इसमें भी एक कंबाइंड टॉयलेट दिया गया है। ठीक है दोस्तों, इसका जो कंबाइंड टॉयलेट का साइज़ जो है six point seven into four point one है। ठीक है दोस्तों, और फिर हम वापस आते हैं बेडरूम नंबर थ्री की तरफ चलते हैं अपना। तो बेडरूम नंबर थ्री जो है हमारा ten point one into twelve point two है और साथ ही साथ में इसका जो टॉयलेट का साइज़ है वो six point seven into four point one है। ये कंबाइंड टॉयलेट है। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारा थ्री बी एच के प्लान था, जिसमें कि दो रूम में हमारा अटैच यानी कि अटाई अटैच जो है हमारा टॉयलेट है और टॉयलेट बाथरूम है, और एक हमारा कॉमन बाथरूम है जो सबके लिए दिया गया हुआ है four point two and two seven point two का। ठीक है दोस्तों, और वन रूम जो है उसमें कोई कंबाइंड टॉयलेट नहीं, मतलब कॉमन टॉयलेट नहीं है, सॉरी कंबाइंड टॉयलेट नहीं है, ये हमारा कॉमन टॉयलेट है। ठीक है दोस्तों, अब हम वापस आते हैं और फ्लैट नंबर अपने थर्ड की तरफ चलते हैं, जो कि हमारा टू बी एच के प्लान है। टू बी एच के प्लान में जो है जैसे ही आप एंट्री करोगे तो उसका ड्राइंग एरिया आएगा, जो कि 11.8 point eight into ten point three size है। उसके जस्ट बगल में ही हमारा किचन एरिया है 7.7 point seven into ten point three का। और जैसा कि फर्स्ट फ्लैट में था वैसे ही इसकी भी डाइनिंग एरिया हमारी सेम वैसे ही लुक में आने वाली है। ठीक है दोस्तों, अब हम रूम नंबर एक की तरफ आते हैं। तो रूम नंबर एक जो हमारा है वो ten point one into eleven point eight का है, जिसमें जिससे कंबाइंड टॉयलेट जो है वो seven point two into four point two का है। ठीक है दोस्तों, अब हम अगर बात करते हैं बेडरूम नंबर टू की, तो ten point one into eleven point six का है और एक कॉमन टॉयलेट जो है हमारा वो वो हमारा है seven point two into four point two का। ठीक है दोस्तों, अब हम वापस आते हैं फ्लैट नंबर फोर की तरफ चलते हैं। तो फ्लैट नंबर फोर क्या है हमारा, जैसे आप एंट्री करोगे जिसमें कि fourteen point eight into eleven point one का जो है हमारा वो ड्राइंग एरिया है, ड्राइंग रूम है, और साथ ही साथ में लॉबी या डाइनिंग एरिया जो है हमारी वो eleven point three into eight point eight का है। और किचन की अगर बात करते हैं तो seven point nine into eight six point two का है। और फिर अगर हम बात करते हैं बेडरूम नंबर वन की, ठीक है दोस्तों। तो बेडरूम नंबर वन जो है हमारा वो ten point one into thirteen point two का है, थर्टीन पॉइंट एट का है। और इससे इसके जस्ट बगल में हमारे जो है वो कॉमन टॉयलेट है, यानी कि four point two into seven point two का, ठीक है दोस्तों। अब अगर हम बात करते हैं इसके बेडरूम नंबर टू के, तो बेडरूम नंबर टू जो है वो एलेवन पॉइंट बेडरूम नंबर जो टू है हमारा दोस्तों वो है ten point one into thirteen point eight, जिसके लिए बालकनी भी हमने छोड़ रखी है, ठीक है दोस्तों। और इससे जो अटैच हमारा है वो अटैच बाथरूम भी है six point seven into four four point one का, ठीक है दोस्तों। अब हम अगर बेडरूम नंबर थ्री में आते हैं तो ये हमारा इसका मेन एंट्री हो जाएगा और साथ ही साथ में इसका जो साइज़ है ten point one into twelve point two का है। और साथ और अगर हम बात करते हैं इसके कॉमन टॉयलेट की, कंबाइंड टॉयलेट की, तो उसका है six point seven into four point one, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा कॉमर्शियल प्लान था जिसमें कि सिक्सटी बाई सिक्सटी यानी कि छत्तीस सौ एरिया में हमारे फोर flats थे, यानी कि दो थ्री बी एच के और दो टू बी एच के प्लान्स थे, ठीक है दोस्तों। अब साथ ही साथ इसके आउटर्स पे काफ़ी जगह छोड़ रखी हुई है पार्किंग के लिए, इसलिए इसमें कोई पार्किंग की स्पेस नहीं है। अगर आप अंडरग्राउंड बनाते हो तो पार्किंग आप दे सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो ये आज का प्लान था गाइस, मिलते हैं कल नेक्स्ट एक नए प्लान के साथ। तब तक के लिए आप लोगों को नमस्कार। एंड साथ ही साथ गाइस आप लोग मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए और बेल के आइकन को भी दबा लीजिए। अगर कोई क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए और साथ ही साथ मुझे सजेस्ट भी करिए कि अगर कोई मेरे वीडियोस में मिस्टेक्स होती हैं या बाय मिस्टेक कुछ नहीं स्लिप ऑफ टंग हो जाता है तो उसके लिए सॉरी, एंड आप लोग मुझे सजेस्ट करिए, मैं नेक्स्ट वीडियो में वो चीज़ करेक्ट कर लूँगा, ठीक है दोस्तों। Okay, thank you.